भारत की सेकुलरिजम के पर चर्चागर करनी है तो मैं बहुत जिम्मेवारे के साथ आज और गंबेरता से बात करना चाहता हूँ भारत का सेकुलरिजम इसलिए नहीं है कि समिधान के अंदर उस सब्द जोड़ दिया गया है भारत हजारो साल से सर्व पंथ संभवाव इस तत्वज्ञान से जुड़ा हुआ है भारत ही दुनिया में एक देश है जिसकी फिलोसोफी कहती है एकमसत विप्राहा बहुता वधनती सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग रूप में प्रस्तूप करते हैं है भारत ये एक देश जो कहता है सर्वे अपी सुखिन संतु सर्वे संतु निरामया सदब्रे सर्वे भध्राने पस्चंतु मा कस्चि दूब भागो में भारत कभी ये नहीं कहता है भारत सब के लिए सोचने वाला देश और भारत का भाजारों साल का इतिहार ने कि हिंदुस्तान में कभी तलवार ले करके कभी दुनिया के विचार पर संप्रदाय पर समाइक पर हमला नहीं बोला है विस्तारवाद भारत की ब्लड में नहीं है उस भारत को बिन संप्रदायक सिखाने की कोशिच है न हमें करनी चाहिए न किसी और ने करनी चाहिए जो लोग भारत की बिन समर्दाइकता के नाम पर कल बयाम भाजी की है, मों फारुक साब से पूछ रहा जाता हूं, भारत की बिन समर्दाइकता के ताकत इतनी जोड़दार है, और यह हमारी रगों में है, सिर्व सम्विदान में नहीं, हमारी रगों में ह हम सर्व समावेशक हैं यह देश ऐसा है जो प्रकृती की भी पूजा करता है पैड की भी पूजा करता है पानी की भी पूजा करता है यहां कोई पराया हो यह नहीं सकता है पुरे ब्रह्मान को अपना मानता है पुरे विश्व को परिवार मानता है यह समाज है और उस समाज म अगर इस प्रकार की भार्षा बोली जाए कभी का बार कोई घटना घटे और किसी का बयान आ जाए क्या हिंदुस्तान का सेकुलरिज्म इतना रद्दी है क्या कि कोई एक बनाएंद तो खराब हो जाएगा और इसलिए फारुग अबदुल्ला से मैं कहना चाहता हूं हजारों साल के हिंदुस्तान के इतियास में भारत की हजारों साल की महां सेकुलरिज्म की परंपरा को सबसे बड़ी चोट गहरी चोट अगर कहीं पड़ी है तो कश्मीर में पड़ी है और वो भी सिमान फारुग अबदुला जी आपके पिताजी की राजनीती के चलते हुआ है सिमान फारुग अबदुला जी आपके बेटे की राजनीती के चलते हुआ है इस देश में कश्मीर एक ही है जहां से पंडितों को धर्म के आधार पर निकाल दिया गया जो सुफी परंपरा की भूमी थी उसको आपने नीजी राजनीती स्वात के लिए संपरदाय के रंग से रंग दिया है और इसलिए आपको बयान करने वालों को मोदी को वोड़ देने वालों को दर्या में डुबोने की बात करते हो पहले आपके पिताजी आप आपका बेट कश्मीर की राजनीती को सारी दुनिया में कौमी रंग देने का पाप कश्मीर की धरती पर आपने किया है कश्मीर यह सुफी परंपरा की धरती है कश्मीर यह सर्वसमाविश्क की धरती थी उसको यह दाल रगाने का काम आपने किया है आपको शोभा नहीं देता है इस प्र परपन के सामने खड़ा करकर के यह सवाल पूछो कि कश्मीर के पंडितों को वहां से खदेड़ दिने वाले लोग किस मुझ से किस मुझ से देश को बिंसांप्रदैक्ता की उपदेश दे रहे हैं उनके मुझ में शौभा नहीं देता है हम चूप हैं इसका मतलब यह नहीं है कि जो अचा है वह हमारे संस्कार के कारण ह हमारे ब्लड के कारण राजणीती के कारण नहीं राष्च्ट भक्ति के काण ब्हारत सरवपकत सम्भाव का मार जहीं है वोट्व नकीजिति नहीं विकास की ॏश deben है यह हमारा commitment है सबका साथ सबका विकास और हम उसी मुंत्र पर चलेंगे फारुग अब्दुला साथ जैसे कितने ही लोग अनापसना बाते करें इससे गाड़ी डिरल होने वाली नहीं है देश उच्छ मुल्यों पर चला है जैज जगत का मंत्र ले करके चला है वसुधाय कु प्रमंत विश्व मारियम का मंत्र लेके चला है उससे कभी डिगने वाला नहीं है